दोस्तों, स्वागत है आपका Insight knowledge की एक और नई वीडियो में। इस समय की दो बेहद इंपॉर्टेंट खबरों के बारे में हम बात करेंगे, जिसमें भारत के पास मौजूद S four hundred defence system की सीक्रेट जानकारी लीक हो सकती है और ये काम करने की साजिश रच रहा है तुर्की। इसके अलावा पहली बार एशिया का तीसरा सबसे पावरफुल देश भारत बना है और ये रैंकिंग ऑस्ट्रेलियन थिंक टैंक की तरफ से जारी की गई है। दोनों खबर बेहद ज्यादा इंटरेस्टिंग है, इसीलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। साथ ही चैनल पर पहली बार आए हैं तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर बेल आइकन को दबा ले, जिससे हमारी डेली ऐसी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँच सके। दरअसल दोस्तों, ताइवान से लेकर लद्दाख तक चल रहे तनाव के बीच एशिया में सबसे शक्तिशाली देशों की लिस्ट आ गई है। भारत, रूस और जापान को पीछे छोड़ते हुए एशिया में तीसरा सबसे शक्तिशाली देश बन गया है। भारत से आगे चीन और लिस्ट में सबसे ऊपर अमेरिका का नाम है। इस लिस्ट को देखकर आप हैरान मत हो जाना। दरअसल ये लिस्ट है कि एशिया के अंदर कौन से देश का प्रभाव कितना ज्यादा है, इसीलिए इस लिस्ट में अमेरिका को शामिल किया गया है और अमेरिका इस लिस्ट में नंबर वन पर है। ऑस्ट्रेलिया के लोवी इंस्टीट्यूट थिंक टैंक की ओर से जारी किया गया Asia power index में भारत ने अच्छी छलांग लगाई है। इसमें कहा गया है कि जापान की आर्थिक ताकत में गिरावट की वजह से उसकी ताकत में कमी आई है। जापान अब चौथा सबसे शक्तिशाली और प्रभावशाली एशियाई देश बन गया है। इस लिस्ट को हर साल इन देशों के संसाधन और प्रभाव को ध्यान में रखकर जारी किया जाता है। इस लिस्ट में ऑस्ट्रेलिया को पांचवा और यूक्रेन युद्ध में फंसे रूस को छठवां स्थान मिला है। अमेरिका को इक्यासी दशमलव सात पॉइंट, चीन को बहत्तर दशमलव सात और जापान को अड़तीस दशमलव नौ पॉइंट मिले हैं। वहीं पाकिस्तान को मात्र चौदह दशमलव छह पॉइंट मिले हैं और वह इस लिस्ट में सोलहवें नंबर पर है। Asia power index में कुल सत्ताईस देशों और क्षेत्रों का आकलन किया गया है। इसमें देखा गया है कि इन देशों के पास क्या है और उसके साथ वह क्या कर रहे हैं। इसमें पाकिस्तान से लेकर रूस तक, वहीं प्रशांत क्षेत्र में ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और अमेरिका को भी इसमें शामिल किया गया है। इसमें छह साल के आंकड़े का इस्तेमाल किया गया है। यह एशिया में तेजी से बदल रहे शक्ति के वितरण का अब तक का सबसे व्यापक आकलन है। इसमें कहा गया है कि अमेरिका अभी भी एशिया में सबसे शक्तिशाली ताकत है, लेकिन अब उसे चीन की ओर से तेजी से बढ़ती सेना का दबाव झेलना पड़ रहा है। इन देशों का आकलन उनके आर्थिक, रक्षा कूटनीति और अन्य ताकतों के आधार पर किया गया है। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि चीन ने सैन्य बढ़त जरूर हासिल की है, लेकिन उसका ओवरऑल प्रभाव स्थिर ही बना हुआ है। इसमें पाया गया है कि चीन की ताकत ना तो बढ़ रही है और ना ही कम हो रही है। वहीं अमेरिका ने एशिया में अपनी सैन्य ताकत में इजाफा किया है। हालाँकि अमेरिका के लिए चिंता की बात यह है कि वह सैन्य ताकत के मामले में चीन के हाथों पिछड़ रहा है। इस सर्वे रिपोर्ट में भारत की तारीफ की गई है। रिपोर्ट के मुताबिक भारत तेजी से ग्रो कर रहा है, लेकिन ये थोड़ा धीमा है। भारत अब जापान को पीछे करके एशिया में तीसरा सबसे शक्तिशाली देश बन गया है, लेकिन उसका प्रभाव उसके संसाधनों के मुकाबले में कम बना हुआ है। रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत की एशिया में ताकत बढ़ रही है। ऐसा पहली बार हुआ है जब भारत ने ताकत के मामले में तीसरा स्थान हासिल किया है। हालाँकि उभरते हुए भारत से जितनी अपेक्षा है और वास्तविकता में काफी खाई बनी हुई है। इसमें कहा गया है कि Asia power index दिखाता है कि भारत के पास मलक्का स्ट्रेट के पूर्व में शक्ति और प्रभाव दिखाने की सीमित क्षमता है। हालाँकि भारत के पास बहुत ही ज्यादा संसाधन और एक बड़ी ताकत के रूप में विकास की भरपूर क्षमता है। वहीं इसमें बताया गया है कि भारत सैन्य ताकत में चौथा, सांस्कृतिक प्रभाव में चौथा, आर्थिक क्षमता में चौथा, भविष्य के संसाधनों में तीसरा तथा कूटनीतिक प्रभाव में चौथा स्थान मिला। भारत की कुल रैंकिंग अब एशिया में तीसरी हो गई है। हालाँकि इस रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि पिछले कुछ समय से जापान अपनी सेना पर जमकर खर्च कर रहा है, क्योंकि उसको नॉर्थ कोरिया और चीन से कड़ी चुनौती मिल रही है। यही कारण है कि जापान अमेरिका से बड़े पैमाने पर हथियार और मिसाइल वगैरह खरीद रहा है। बहरहाल ऑस्ट्रेलिया की तरफ से जारी की गई इस रिपोर्ट पर अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। बढ़ते हमारी अगली खबर की तरफ। दरअसल दोस्तों, ग्रीस के अखबार ने यह दावा किया है कि अमेरिका और तुर्की के बीच कथित रूप से F thirty five fighter jet को लेकर बातचीत काफी तेज हो गई है। बताया जा रहा है कि अमेरिका ने तुर्की को ऑफर दिया है कि वह रूस का air defence system S four hundred उसे दे दे और बदले में एफ थर्टी फाइव जेट ले ले। ग्रीस की मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका इन तुर्की के खरीदे एस फोर हंड्रेड सिस्टम का कंट्रोल चाहता है। तुर्की के रूस से एस फोर हंड्रेड सिस्टम खरीदने के बाद अमेरिका ने एफ थर्टी फाइव जेट देने से इंकार कर दिया था। ये F thirty five fighter jet पांचवी पीढ़ी का है और रूसी ब्रह्मास्त्र एस फोर हंड्रेड का विरोधी माना जाता है। एस फोर हंड्रेड सिस्टम को तुर्की के अलावा भारत और चीन भी इस्तेमाल करते हैं। वहीं बताया जा रहा है कि एस फोर हंड्रेड सिस्टम को तुर्की के इंसिरलिक एयरबेस में तैनात किया जा सकता है, जिसका नियंत्रण अमेरिका के हाथों में है। इसी एयरबेस पर परमाणु बम भी तैनात है। माना जा रहा है कि इसके जरिए अमेरिका रूस के S four hundred air defence system की जांच कर सकेगा और उसके रहस्यों का पता लगा सकेगा। इससे आगे चलकर अमेरिका एस फोर हंड्रेड का तोड़ तैयार कर सकेगा। वहीं अगर तुर्की F thirty five fighter jet हासिल करता है तो उससे उसकी हवाई ताकत काफी ज्यादा बढ़ जाएगी। वहीं F thirty five fighter jet दुनिया के उन दो पांचवी पीढ़ी के विमानों में शामिल है जिसका बड़े पैमाने पर उत्पादन होता है। बहरहाल दोस्तों, ग्रीस की मीडिया की तरफ से किए गए इस दावे पर आपकी क्या राय है? क्या आपको लगता है कि तुर्की रूस को धोखा देगा और वह भी ब्रिक्स संगठन के अंदर आवेदन देने के बाद, या फिर तुर्की ऐसा नहीं करेगा? इस पर अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। फिर मिलेंगे डिफेंस और वर्ल्ड अफेयर से जुड़ी ऐसी एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद। जय हिंद।